Hlw friends, तो जो chapter 9 class 12 chemistry का हम लोग हैलो एल्केन तथा हैलो एरीन देख रहे हैं, तो आज उसमें बहुत ज़्यादा ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है क्लोरोबेंजीन, ठीक है। तो क्लोरोबेंजीन के बारे में देखेंगे, इसकी बनाने की विधियाँ, प्रयोगशाला विधि, इसे समान विधि द्वारा कैसे बनाया जाता है, ठीक है, आपका बेंजीन के क्लोरोनीकरण द्वारा, ये सारी विधियाँ इसकी देखने वाले कैसे हम इसको बना सकते हैं, ठीक है। और भौतिक गुण, रासायनिक गुण तथा इसके उपयोग भी देखने वाले बहुत ही आसानी से, तो सारी विधियाँ इसकी देखेंगे हम लोग, ठीक है, रासायनिक गुण, उपयोग। तो भाई वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो देख सकते हो क्लोरोबेंजीन को देखेंगे, तो बस आपको करना क्या है, वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखना बस, ठीक है, गारंटी मेरी इसे समझाने की, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखो बात करें हम लोग क्लोरोबेंजीन की, ठीक है, इसके अगर फॉर्मूले की बात करें तो देखो बेंजीन का आपको फार्मूला पता होगा सी सिक्स एच सिक्स होता है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकालना है और उस पर जोड़ देना है क्लोरीन को, तो क्या बन जाएगा C six H five C L. देख सकते हो एक हाइड्रोजन कम करो, क्लोरीन जोड़ दो, बन जाएगा C six H five C L, जिसे हम लोग नाम देंगे क्लोरोबेंजीन, ठीक है। स्ट्रक्चर की बात करें, ये क्लोरीन हट जाए तो आपका ये क्या बेंजीन का स्ट्रक्चर होगा, बस आपको यहाँ पे क्लोरीन लगा देना है, उसी प्रकार एक हाइड्रोजन निकलेगा, ठीक है, क्लोरीन लग जाएगा आपका, तो नाम हो जाएगा क्लोरोबेंजीन, ठीक है, एकदम आसान है। ये होता है आपका chlorobenzene C six H five C L. Structure देख सकते हो, इस तरह भी बना सकते हो और इस तरह भी बना सकते हो, ठीक है। तो ये तो बात थी इसके मान लो इंट्रोडक्शन की कि क्लोरोबेंजीन होता है क्या है, ठीक है, इसका स्ट्रक्चर ऑफ फॉर्मूला। आप देखते हैं इसके हम बनाने की विधियाँ, इसे बनाएंगे कैसे क्लोरोबेंजीन को, तो ये भी तो इंपॉर्टेंट है इसे बनाना, ठीक है। तो चलो देखते हैं, ठीक है, इसे कैसे बनाया जाता है। तो प्रयोगशाला विधि पहले देखते हैं, फिर सामान्य विधियाँ देखेंगे। प्रयोगशाला विधि द्वारा इसे कैसे बनाया जाता है, इसे सैंडमायर अभिक्रिया द्वारा बनाते हैं हम लोग। इसे किस तरह बनाते हैं, सैंडमायर अभिक्रिया द्वारा बनाते हैं। सैंडमायर अभिक्रिया द्वारा कैसे बनाते हैं, देखो देखते हैं। सैंडमायर अभिक्रिया जो होती है ये आपकी क्या करती है, क्लोरोबेंजीन की प्रयोगशाला विधि में, मतलब क्लोरोबेंजीन को बनाती है प्रयोगशाला विधि में, ठीक है। तो ये रिएक्शन भी इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा भी जा सकता है कि सैंडमायर अभिक्रिया क्या होती है, तो टिप्पणी लिखिए, तो आपको बताना है कैसे होती है सैंडमायर अभिक्रिया, उसकी थ्योरी लिखोगे और फिर एग्जाम्पल दोगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो देखो बनाते हैं सैंडमायर अभिक्रिया द्वारा कैसे बनाया जाता है। हमें करना है कि इस पर थ्योरी भी आप लिख सकते हो अपनी भाषा पे, केवल रिएक्शन समझो, थ्योरी आप खुद से लिखना है, ठीक है, कुछ नहीं है इस पर। तो आपको लेना क्या है, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड। देखो क्या लेना है, benzene diazonium chloride C six H five N double bond N C L, इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो C six H five N two C L. तो कुछ रटना नहीं है हमें, केवल रिएक्शन देखो और थ्योरी अपने आप लिखो, ठीक है। C six H five N two C L, इसे आप क्या करोगे, क्यूप्रस क्लोराइड, क्या करना है, क्यूप्रस क्लोराइड और एच सी एल की यहाँ पे आपको उपस्थिति देनी है, ठीक है। 60 डिग्री सेंटीग्रेड का ताप रहेगा, ठीक है, 60 डिग्री सेंटीग्रेड का ताप रखना है। तो जिससे आपके ये जो एन डबल बॉन्ड एन दिख रहा है, ये क्या है आपका नाइट्रोजन गैस है, ये आपकी यहाँ से बाहर निकल जाती है। नाइट्रोजन गैस क्या होती है, बाहर निकल जाती है, ठीक है।
नाइट्रोजन गैस आपकी क्या होती है, बाहर निकल जाती है, और जो बचा सी सिक्स एच फाइव और सी एल, ये आपको ऐसे निकाल देना है, ठीक है। तो देख सकते हो हुआ क्या इस रिएक्शन में, आपको करना क्या है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड लेना है, उस पर क्या करना है, ये जो बीच में एन डबल बॉन्ड एन दिख रहा है इसको निकाल दो, नाइट्रोजन बन जाएगा, और जो बचा C six H five C L इसे आपको जोड़ देना है, क्या बन जाएगा, क्लोरोबेंजीन। और एक किसकी उपस्थिति में क्रिया हुई है, C U C L cuprous chloride और हाइड्रोजन क्लोराइड की उपस्थिति में साठ डिग्री सेंटीग्रेड ताप। आप थ्योरी की बात करो तो देखो आपको करना क्या है, आप लिखोगे प्रयोगशाला विधि में क्लोरोबेंजीन को कैसे बनाते हैं सैंडमायर क्रिया द्वारा, ये तो आपको लिखा ही हुआ है, ठीक है। आप क्या लिखना है कि बेंजीन डाइओजोनियम क्लोराइड को क्यूप्रस क्लोराइड तथा हाइड्रोजन क्लोराइड की उपस्थिति में 60 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर गर्म करने पर आपका क्लोरोबेंजीन बनता है। तो बस एकदम आसान, आपको खुद से लिखना है कि आपको बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को क्यूप्रस क्लोराइड और हाइड्रोजन क्लोराइड की उपस्थिति में 60 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर गर्म करने पर क्या बनता है, क्लोरोबेंजीन बनता है। बस, तो थ्योरी तो रटना नहीं पड़ता, खुद से लिखनी पड़ती है, ठीक है। तो देख सकते हो ये थी इसकी प्रयोगशाला विधि। अब देखते हैं सामान्य विधियाँ। तो देखो हम बेंजीन के क्लोरीनीकरण द्वारा भी हम क्लोरोबेंजीन को बना सकते हैं। कैसे, आपको करना क्या है, बेंजीन लेना है सी सिक्स एच सिक्स, ये क्या आपका बेंजीन है, फिर उसमें क्लोरीनीकरण मतलब उस पर क्लोरीन की क्रिया करानी है, ठीक है। किसकी उपस्थिति में, आयरन की उपस्थिति, आयरन को उपस्थित रखना और प्रकाश को अनुपस्थित रखना है। ये बात याद रखो कि आयरन को आपको यहाँ उपस्थित रखना है और प्रकाश को अनुपस्थित रखना है। बेंजीन की क्रिया जब क्लोरीन से करोगे तो यहाँ पर से एक हाइड्रोजन निकलेगा और यहाँ पर से एक क्लोरीन निकलेगा। ये हाइड्रोजन और क्लोरीन मिलकर एच सी एल बना लेंगे और जो बचा उसे C six H five C L आप सिंपली लिख दोगे, नाम क्या हो जाएगा, क्लोरोबेंजीन, ठीक है। कुछ नहीं रिएक्शन पे क्या हुआ, सी सिक्स एच सिक्स था, सी एल टू से क्रिया हुई, आयरन की उपस्थिति है, प्रकाश की अनुपस्थिति है, जिससे आज C six H five C L बना और हाइड्रोजन क्लोराइड आपका बाहर निकल गया। आप थ्योरी की बात करो, करना क्या है, बेंजीन की क्रिया क्लोरीन से आयरन की उपस्थिति तथा प्रकाश की अनुपस्थिति में करने पर क्लोरोबेंजीन बनता है। क्या लिखोगे, बेंजीन की क्रिया क्लोरीन से करने पर, क्लोरीन से आयरन की उपस्थिति तथा प्रकाश की अनुपस्थिति में करने पर क्लोरोबेंजीन बनता है, ठीक है। तो एकदम आसान है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं रटना। अब अगली रिएक्शन देखो, फिनाल से हम बना सकते हैं क्लोरोबेंजीन को। तो हमने देखो फिनाल को लिया, ये होता है फिनाल का formula C six H five O H, ठीक है, इसे कहते हैं फिनॉल। अब इस पर क्रिया किसकी की हमने, पी सी एल फाइव, इसका नाम होता है फास्फोरस पेंटाक्लोराइड। जब आप पी फिनाल की क्रिया आप फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से करोगे तो क्या बनेगा, आपको करना ही क्या है, आप एक चीज़ याद रखो, अगर कहीं पे भी आपकी कोई भी, कोई भी मान लो कुछ भी किसी से भी आपकी अगर फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से किसी की क्रिया हो रही है तो ये दोनों जरूर निकलेंगे, P O C L three और एच सी एल। अगर आप कहीं पे भी देखोगे, कहीं पर भी देखो, ठीक है, एथिल अल्कोहल पे ही अगर फास्फोरस पेंटाक्लोराइड की क्रिया करा दो C two H five O H पर, तब भी आपका P O C L three और एच सी एल जरूर निकलेगा। तो ये बात तो आप याद ही कर लो कि मतलब आप कहीं पर भी पी सी एल फाइव की क्रिया कराते हो तो P O C L three और एच सी एल तो निकलना ही निकलना, ठीक है। तो वो ये बात तो याद हो गई, ठीक है। और देखो यहाँ से क्या निकलेगा, सी सिक्स एच फाइव इस सी एल को लेकर निकल जाएगा, नाम हो गया क्या, क्लोरोबेंजीन। और देखो यहाँ पी ओ और यहाँ तीन C L, P O C L three और एक हाइड्रोजन इस क्लोरीन को लेकर निकल गया एच सी एल, ठीक है। तो देख सकते हो क्लोरोबेंजीन बना, फास्फोरिल क्लोराइड इसका नाम होता है, ये हो गया हाइड्रोजन क्लोराइड, ठीक है। तो ये आपकी दूसरी विधि थी फिनाल की क्रिया किससे, पी सी एल फाइव से, जिससे आपका क्या बना, क्लोरोबेंजीन। अगली रिएक्शन देखते हैं, औद्योगिक विधि इसकी देखते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे रासिंग प्रक्रम भी कहते हैं, ठीक है, रासिंग प्रोसेस भी कहते हैं। तो देखो इस पर क्या होता है, बेंजीन की क्रिया हाइड्रोजन क्लोराइड और वायु से, ये क्या है आपकी वायु है, हवा है, ऑक्सीजन है, ठीक है। और ये आपका कॉपर क्लोराइड है, 260 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर गर्म किया, जिससे आपका यहाँ से एक हाइड्रोजन बाहर निकल जाता है, ठीक है, C six H five C L बन जाता है, और ये ओ और ये एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, ये ये मिलकर बना लेता है जल, ठीक है। तो क्या होता है, इस पे थ्योरी क्या लिखोगी कि बेंजीन की क्रिया हाइड्रोजन क्लोराइड से वायु की उपस्थिति में तथा आपका कॉपर क्लोराइड की उपस्थिति में 260 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर गर्म करने पर आपका क्या बनता है, क्लोरोबेंजीन। इस विधि को रासिंग प्रक्रम भी कहते हैं, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप, ये होती है आपकी रासिंग प्रक्रम, इसे भी कहते हैं, ठीक है। तो ये देख सकते हो, ये होती है आपकी औद्योगिक विधि। बेंजीन की क्रिया हाइड्रोजन क्लोराइड और ऑक्सीजन या वायु से करते हैं तो क्या बनता है, C six H five C L और एच टू ओ, ठीक है। तो ये हो गया आपका इसके बनाने की विधियाँ। आप देख लेते हैं भौतिक गुण के बारे में। भौतिक गुण में क्या होता है, भौतिक गुण फिजिकल प्रॉपर्टी जिसे कहते हैं, ठीक है। तो देखो भौतिक गुण क्या होता है, कह रहा है क्लोरोबेंजीन रंगहीन मधुर गंध का द्रव है। क्लोरोबेंजीन जो आपका C six H five C L है, ये क्या है, मधुर गंध का द्रव है, रंगहीन है। कैसा है, इस पर कोई रंग मतलब रंगहीन होता है, मधुर गंध का द्रव है। इसका क्वथनांक कितना होता है, one three two degree centigrade, मतलब one hundred thirty two, एक सौ बत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और क्या होता है, क्लोरोबेंजीन जो है जल, जल से आपका भारी द्रव है, यह जल में अविलेय है, मतलब जल में नहीं घुलता, परंतु एल्कोहल तथा ईथर, एल्कोहल ईथर व अन्य कार्बनिक विलायकों में घुल जाता है। क्या वो बताया गया, ये जल में अविलेय है, मतलब जल में नहीं घुलता, परंतु एल्कोहल ईथर व अन्य कार्बनिक विलायकों में ये विलेय है, इनमें घुल जाता है, ठीक है। तो ये बात होती है इनके भौतिक गुणों की, देख सकते हो आप। आप बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज, इनकी रासायनिक गुणों के बारे में, ठीक है। रासायनिक गुण पहला नंबर देख रहे हैं हम लोग अपचयन, फिर इसकी प्रतिस्थापन अपक्रियाएं भी देखेंगे, ठीक है, कि प्रतिस्थापन अपक्रियाओं में क्या होता है। तो देखो पहला नंबर गुण है अपचयन। अपचयन कैसे होता है, आपको क्लोरोबेंजीन का निकेल एल्युमिनियम मिश्र धातु और क्षार द्वारा, ठीक है, और क्षार द्वारा अपचयन करने पर बेंजीन बनती है। कैसे बेंजीन बनती है, क्लोरोबेंजीन लेना है, निकिल और एल्युमिनियम मिश्र धातु ले, ठीक है, तो निकिल और एल्युमिनियम दोनों धातु होती है जिससे मिश्र धातु कहते हैं, मिश्र धातु लेना है और क्षार की उपस्थिति देना है, द्वारा अपचयन करने पर बेंजीन बनती है, ठीक है। तो अब देखो कैसे बनेगी बेंजीन, अपचयन कैसे होगा क्लोरोबेंजीन का। तो देखो हमने क्लोरोबेंजीन ले लिया है, इसका अपचयन कर रहे हैं किसकी उपस्थिति में, निकिल और एल्युमिनियम की, जो कि मिश्र धातु है, और क्षार हमने ले रखा है एन ए ओ एच, ठीक है।
आप क्लोरोबेंजीन की क्रिया जब अपचयन होगा इसका तो क्या होगा, आपका यहाँ से जो क्लोरीन है और यहाँ का एक हाइड्रोजन आपका निकल जाएगा, क्या बना लेगा, एच सी एल, देख सकते हो। और जो हाइड्रोजन एक, दो हाइड्रोजन है ना, एक हाइड्रोजन बचा उसको यहाँ पे जोड़ दो C six H six benzene. तो क्लोरोबेंजीन की अगर आपको क्लोरोबेंजीन से कहा जाए बेंजीन कैसे प्राप्त करोगे तो कैसे प्राप्त करोगे, इसकी क्रिया आप निकिल और एल्युमिनियम मिश्र धातु से और क्षार की, क्षार द्वारा जब इसका अपचयन करोगे तो क्या बनेगा आपका, बेंजीन बनेगा, ठीक है। तो ये रिएक्शन होगी। अगली रिएक्शन देखते हैं वुर्ट्ज़ फिटिंग अपक्रिया, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपकी वुर्ट्ज़ फिटिंग अपक्रिया, ठीक है। एग्जाम में भी पूछी जाती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसे जरूर देख लेना वुर्ट्ज़ फिटिंग अपक्रिया को, ठीक है। तो बात करें वुर्ट्ज़ फिटिंग अपक्रिया में क्या होता है, देखो आपको करना क्या है, क्लोरोबेंजीन लेना है, सोडियम से इसकी क्रिया करनी है और मेथिल क्लोराइड से इसकी क्रिया करनी है, ठीक है, जिससे आपका क्या बनेगा। और उपस्थिति भी याद रखो शुष्क ईथर की होती है, ठीक है, किसकी उपस्थिति होती है, शुष्क ईथर की। अगर थ्योरी की बात करें तो क्लोरोबेंजीन की क्रिया सोडियम से और मेथिल क्लोराइड से शुष्क ईथर की उपस्थिति में करने पर टॉलुइन बनता है। और एक बात और याद रख लो, वुर्ट्ज़ फिटिंग अपक्रिया जो होती है aryl halide plus sodium plus alkyl halide, ठीक है, इससे होती है तब आपका क्या बनता है, ठीक है, देख सकते हो। तो एरिल हैलाइड आपका जो एल्किल है, एल्किल में आप C H three C L, C two H five C L कोई भी ले सकते हो, C three H seven C L, ठीक है, तो कोई भी सी एल ले सकते हो, तो ये आपका बदल सकता है, ठीक है। एरिल हैलाइड तो आपका ये हो गया। सोडियम से क्रिया होगी मेथिल क्लोराइड के ऊपर, मेथिल क्लोराइड से शुष्क ईथर की उपस्थिति में, जिससे आपका यहाँ सी सिक्स एच फाइव इस सी एच थ्री, देखो ये सी सिक्स एच फाइव आपको दिख रहा है, ये आपको सी एच थ्री दिख रहा है, ये दोनों आपस में निकल जाएंगे, C six H five C H three बना लेंगे। और यह जो दो सोडियम दिख रहा है, ये दो क्लोरीन आपका यहाँ, एक क्लोरीन ये एक ये, दो क्लोरीन निकल जाएंगे टू एन ए सी एल, ठीक है। तो देख सकते हो ये रिएक्शन भी आसान है। क्या हुआ, C six H five C H three बाहर निकल गया और टू एन ए सी एल आपका बाहर निकल गया। तो कौन सी रिएक्शन है ये, वुर्ट्ज़ फिटिंग अपक्रिया। रिएक्शन इंपॉर्टेंट है तो भाई ध्यान से देख लो, ठीक है। आप देखते हैं हम लोग डी डी टी का निर्माण करते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। तो रिएक्शन भैया सारी इंपॉर्टेंट चले, इनको हल्के में ना लेना, ठीक है, जो कि एग्जाम में पूछी जाती है। तो अब हम लोग बनाने वाले हैं डीडीटी को, ठीक है। डीडीटी कैसे बनाया जाता है, एग्जाम में पूछा जाता है डीडीटी का निर्माण कैसे किया जाता है। तो देखो कैसे करते हैं, हमने क्या लिया, क्लोरल से जब क्रिया करते हैं, इसका नाम होता है क्लोरल। सूत्र देखो C C L three C H O, C C L three C H O, नाम इसका क्लोरल। जब इसकी क्रिया क्लोरोबे क्लोरोबेंजीन से की जाती है, देखो क्लोरोबेंजीन के हमने ले रखे हैं दो अणु, एक अणु ये क्लोरोबेंजीन का, एक अणु ये, ठीक है, दो अणु क्लोरोबेंजीन के ले रखे हैं। इसे सांद्र एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में गर्म किया, जिससे आपका ये हाइड्रोजन, देखो ये ऑक्सीजन दिख रहा है, ये हाइड्रोजन दिख रहा है, ये हाइड्रोजन दिख रहा है, ये आपके दोनों तीनों बाहर निकल जाते हैं, ठीक है।
ये तीनों आपके बाहर निकल गए। आप देखो क्या बचा, C C L three C H, देखो C C L three C H, और आपका ये जो रिंग है दोनों आपको इस कार्बन से जोड़ देनी है, नाम हो जाएगा डी डी टी। एकदम आसान रिएक्शन है, देख लो क्या हुआ। क्लोरल लिया C C L three C H O, इसकी क्रिया क्लोरोबेंजीन के दो अणुओं से करनी। कितने अणु लोगे? दो, एक अणु ये, एक अणु ये, दो अणु लिए, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये ऑक्सीजन आपका जल बना लेगा। और जो बचा C C L three C H देख रहे हो, और ये जो आपकी दोनों रिंग है ये इस प्रकार से जुड़ जाएंगी। नाम क्या हो जाएगा भैया, डी और डी और टी, ठीक है, डी डी टी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एकदम आसान देख लो, ठीक है। अब अगली नंबर रिएक्शन पे आते हैं, ठीक है। अगली नंबर रिएक्शन क्या है, प्रतिस्थापन अपक्रिया, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्लोरोबेंजीन की प्रतिस्थापन अपक्रियाएं, ठीक है। आपका क्लोरीन को भी प्रतिस्थापन करेंगे, मतलब क्लोरीन पर भी दिखाएंगे और बेंजीन रिंग पर भी दिखाएंगे, ठीक है, कैसे प्रतिस्थापन अपक्रिया होती है, ठीक है। तो बेंजीन रिंग पर भी हम लोग देखेंगे, उपयोग भी देखेंगे। तो भैया चलो देखते हैं, क्लोरीन की पहले प्रतिस्थापन अपक्रिया देखते हैं। देखो उसके लिए हम क्या करेंगे, ओ एस समूह द्वारा इसका प्रतिस्थापन करेंगे। हमने ओ एस समूह द्वारा इसका प्रतिस्थापन कर रहे हैं। देखो हमने लिया क्लोरोबेंजीन, इसकी क्रिया किससे कर रहे हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड से। किससे कर रहे हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड, वो भी कैसा, जली। 300 डिग्री सेंटीग्रेड ताप ले रहे हैं, 200 एटमॉस्फेरिक दाब ले रहे हैं। तो क्या थ्योरी लिखोगे, क्लोरोबेंजीन की क्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड जली से 300 डिग्री सेंटीग्रेड ताप, 200 वायु, 200 वायुमंडल दाब पर क्रिया कराने पर फिनॉल बनता है। बस कुछ नहीं, खुद से लिखना होता है। आप थ्योरी लिखोगे तो आपको थ्योरी के भी नंबर मिल जाएंगे, केवल रिएक्शन लिख दोगे तो ज़्यादा नंबर नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो आपको थ्योरी लिख दो, थोड़ी सी एक लाइन लिख दोगे तो भैया काम बन जाएगा, ठीक है। तो देखो क्लोरोबेंजीन आपको लिया, सोडियम हाइड्रोक्साइड लिया, अब क्या होगा यहाँ से ये जो सी सिक्स एच फाइव है ये इस ओ एच को लेकर निकल जाएगा, क्या बनाएगा C six H five O H, और ये एन ए इस सी एल को लेकर निकल जाएगा, क्या बनाएगा सोडियम क्लोराइड। तो C six H five O H का नाम क्या होता है, फिनॉल। मतलब क्लोरोबेंजीन ने एन ए ओ एच से क्रिया की, 300 डिग्री सेंटीग्रेड ताप, 200 एटमॉस्फेरिक दाब पर फिनॉल बन गया और सोडियम क्लोराइड बाहर निकल गया। तो देख सकते हो रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप देखते हैं एन एच टू, देखो यहाँ देख सकते हो क्लोरीन को हमने क्या किया, प्रतिस्थापित किया, यहाँ से हटा दिया, देख सकते हो। तो ये क्लोरीन के प्रतिस्थापन अब किया है। अगले में देखते हैं क्लोरीन को हम कैसे प्रतिस्थापित कर सकते हैं। देखो एन एच टू समूह द्वारा इसका प्रतिस्थापन, तो हमने क्या किया, क्लोरीन क्लोरोबेंजीन लिया और इस पर मिला क्या दिया, अमोनिया। अमोनिया में आप जाते हो एन एच टू और हाइड्रोजन, ये होता है एन एच थ्री, तो इस पर एन एच टू समूह द्वारा इसका हम प्रतिस्थापन करेंगे। अमोनिया ले लिया और सी you to O आपका ले लिया, ठीक है। क्यूप्रस ऑक्साइड, जिससे आपका क्या बनेगा, देखो यहाँ से क्लोरोबेंजीन की अमोनिया और क्यूप्रस ऑक्साइड से 200 डिग्री सेंटीग्रेड ताप, और दाब कितना रखना है, उच्च दाब, दाब आपको उच्च रखना है, ताप आपको 200 डिग्री सेंटीग्रेड रखना है, जिससे यहाँ पर से क्या होगा सी सिक्स एच फाइव और ये आपका एन एच टू समूह इसके साथ निकल जाएगा, और ये हाइड्रोजन देख रहे हो, देख रहे हो ना हाइड्रोजन, और ये जो क्लोरीन देख रहे हो, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन और क्लोरीन देख सकते हो आप, ये आपके हाइड्रोजन और क्लोरीन है, यहाँ सी यू इस सी एल को लेकर निकल गया है, और ये जो हाइड्रोजन बचा आपका, ये हाइड्रोजन बचा है, ये आपका ऑक्सीजन के साथ मिलकर क्या बना लेता है, जल, ठीक है। तो इसका नाम क्या हुआ, एनिलीन नाम हुआ। देखो क्लोरोबेंजीन की क्रिया एन एच थ्री से इसका आपको क्या किया गया, क्लोरीन को हटाया गया, मतलब क्लोरीन का प्रतिस्थापन किया गया, तो क्या बन गया, एनिलीन। 200 डिग्री सेंटीग्रेड ताप और उच्च दाब रखा गया, ठीक है, क्यूप्रस ऑक्साइड से क्रिया।
तो देख सकते हो एन एच टू द्वारा हम क्या कर सकते हैं, क्लोरीन विस्थापित कर सकते हैं। अगली रिएक्शन देखो सी एन समूह द्वारा कैसे प्रतिस्थापित कर सकते हैं। आपको करना है क्या है, क्लोरोबेंजीन लेना है, C U C N cuprous cyanide हमने लिया, क्या लिया, क्यूप्रस साइनाइड। अब सी एन समूह द्वारा हमें क्या करना है, क्लोरीन को हटाना है। 200 डिग्री सेंटीग्रेड ताप और पिरीडीन की उपस्थिति देनी है, जिससे आपका ये साइनाइड जो है, ये जो आपको साइनाइड दिख रहा है, ये यहाँ पे क्लोरीन की जगह पे आ जाता है और ये सी यू इस सी एल को लेकर फिर से निकल जाएगा। सी यू सी एल को लेकर निकल गया, C six H five C N आपका बन गया। तो इसका नाम क्या है, फेनिल साइनाइड, इसका नाम क्या था, एनिलीन, ठीक है। तो देख सकते हो ये थी आपकी क्लोरीन की प्रतिस्थापन अपक्रिया कि हम क्लोरीन को कैसे हटा सकते हैं। अब हम देखेंगे बेंजीन रिंग की प्रतिस्थापन अपक्रियाएं, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो देखो पहली नंबर रिएक्शन है नाइट्रीकरण। नाइट्रीकरण द्वारा कैसे हम हटा सकते हैं, तो देखो हमने लिया है क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन लिया, सात नाइट्रिक अम्ल से इसकी क्रिया की, किस सात नाइट्रिक अम्ल से और H two S O four से, ठीक है, जिससे क्या हुआ यहाँ पर से आपका H two O, H two O बाहर निकल जाता है। ये एच देख रहे हो, ये ऑक्सीजन, एच टू ओ आपका बाहर निकल जाता है, ठीक है। और देखो आपको पता है इस पर एच है, ओ है, एन ओ टू है, ऐसे ही तो बना एच एन ओ थ्री। तो ये एन ओ टू समूह क्या होता है, यहाँ पे लग जाता है। देखो पहले एन ओ टू समूह यहाँ लगा तो नाम हो गया आर्थोक्लोरोबेंजीन, आर्थोक्लोरोनाइट्रोबेंजीन, और फिर एन ओ टू समूह लगेगा यहाँ पे तो नाम हो जाएगा पैराक्लोरोनाइट्रोबेंजीन, ठीक है। तो इसी तरह सब में होगा। देखो जब सल्फोनिक अम्ल से करेंगे तो आर्थो भी बनेगा और पैरा भी बनेगा, ठीक है। तो तीनों रिएक्शन पे ऐसे ही होगा। तो अभी देख लो आर्थोक्लोरो देख सकते हो, इस पर भी जब क्लोरीन से करेंगे तब भी आर्थो और पैरा दोनों बनेंगे, ठीक है। जब बेंजीन रिंग का प्रतिस्थापन करोगे, क्लोरोबेंजीन की सात नाइट्रिक अम्ल से H two S O four से जल निकल जाएगा बाहर, ठीक है। जल देखो एच टू ओ बाहर निकल जाएगा और ये जो सी एल है और यहाँ पे क्या लग जाएगा, एन ओ टू समूह, देख सकते हो नाइट्रो समूह आपका लग गया। तो क्या हो गया, आर्थोक्लोरो नाइट्रोबेंजीन। और देखो ये होता है जैसे क्लोरीन यहाँ लगा तो आपको इसके बाद गिनना आर्थो मेटा पैरा, ठीक है, आर्थो मेटा पैरा। अगर यहाँ लगा होता तो मेटा नाम लेते, यहाँ लगा जाए पैरा, देखो यहाँ लगा है ना, तो इसलिए para chloro nitrobenzene, ortho chloro nitrobenzene, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या किया हमने, क्लोरोबेंजीन की सात नाइट्रिक अम्ल और एच टू एस ओ फोर से क्रिया की। अब अगली नंबर देखो सल्फोनीकरण, ठीक है, क्या लिया हमने, क्लोरोबेंजीन, और ये क्या है आपका H two S O four है, H two S O four, जिसमें आपका एच भी है, ओ भी है और एस ओ थ्री एच भी है, ठीक है। तो यही तो है एच, दो हाइड्रोजन, एक सल्फर और चार ऑक्सीजन, तो यही तो एच टू एस ओ फोर देख सकते हो। तो अब यहाँ पे क्या होगा, ये जो एस ओ थ्री एच है, एक यहाँ पे एक बार में लग जाएगा आर्थो पे, एक बार पैरा पे। देखो जल आपका यहाँ एच ओ और यहाँ का एक हाइड्रोजन निकलेगा, जल बना लेगा, देख सकते हो ये जल आपका क्या निकल गया बाहर। आप देखो यहाँ पे आपका एस ओ थ्री एच एक बार आर्थो पे लग जाएगा और एक बार पैरा पे, तो नाम क्या होगा, आर्थोक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल, इसका क्या पैराक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल, देख सकते हो क्या हुआ, क्लोरोबेंजीन की क्रिया सल्फ्यूरिक अम्ल से गर्म किया गया, जल बाहर निकल गया, आर्थोक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल, पैराक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल। तो ये थी आपकी सल्फोनीकरण। आप देखते हैं अगली नंबर रिएक्शन हैलोजनीकरण, मतलब हैलोजन से क्रिया करानी है, ठीक है। हैलोजनीकरण का मतलब हैलोजन से, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन किसी से भी कराओ, ठीक है।
तो देखो हम करा रहे हैं क्लोरीन से। क्लोरोबेंजीन की क्रिया जब क्लोरीन से करेंगे, जैसे अभी तक सल्फोनिक अम्ल से किया तो एसओ थ्री एक बार यहाँ लगता था, एक बार पैरा में लगता था, उसी प्रकार क्लोरीन क्या होगा, एक बार आर्थो पे लगेगा, एक बार पैरा पे। देखो आयरन की उपस्थिति देना ना भूलना, ठीक है, आयरन की उपस्थिति दोगे तब होगा। आयरन की हमने उपस्थिति दी और तो ये देख सकते हो एक क्लोरीन एक बार यहाँ लग गया और एक बार पैरा पे, तो आर्थो डाइक्लोरोबेंजीन पैरा डाइक्लोरोबेंजीन। तो देख सकते हो ये थी आपकी रिएक्शन किसकी, आपके बेंजीन रिंग की प्रतिस्थापन क्रियाएं थी, ठीक है, बेंजीन रिंग की। आप देखते हैं इनके उपयोग के बारे में कि कहाँ कहाँ हम लोग इनका उपयोग कर सकते हैं क्लोरोबेंजीन का। जो C six H five C L है इसका उपयोग कहाँ कर सकते हैं, देखो इसका उपयोग आप कीटनाशक डी डी टी के निर्माण में कर सकते हो और फिनाल और एनिलीन भी इसके, इससे आप फिनाल और एनिलीन को भी बना सकते हो और इसका उपयोग आप डी डी टी के निर्माण पे भी कर सकते हो। कहाँ कहाँ कर सकते हो, डी डी टी के निर्माण पे कर सकते हो, फिनॉल और एनिलीन के निर्माण में भी कर सकते हो। किसका उपयोग, क्लोरोबेंजीन का, ठीक है। तो देख सकते हो भैया अब हम लोग क्लोरोबेंजीन को कंप्लीट कर चुके हैं। chapter 9 का जो था आपका क्लोरोबेंजीन टॉपिक, स्ट्रक्चर, भौतिक गुण, रासायनिक गुण, उपयोग, सब कुछ, ठीक है। तो देख सकते हो, तो वीडियो इंपॉर्टेंट था, तो भाई वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी कर देना। Okay, thanks for watching this video, ठीक है।